तस्वीरे में अपने दर्शोकों को दिखाना चाहती हूँ ये नया CCTV फोटेज आया है और ये उस समय का फोटेज है जब इस पूरे हत्याकांट को अंजाम देकर ये बदमाश बाहर की तरफ भागे हैं जहां तक मैं समझ पा रही हूँ और देखिए फाइरिंग हुई है दोन सुरजपाल जी अपनी बात पूरी कीजिए तो आप पूरी तरह से इसमें अशोक गैलोथ को जिम्मेदार ठहरा रहें क्योंकि पुलिस सुरक्षा की मांग की गई ती लेकिन पुलिस ने कोई ध्यान नहीं दिया इस और आज ये इतना बड़ा कांड हो गया जोबना जी नि मैं अशोक गैलोथ का नाम बार बार ले ले रहा हूं एक समाजिक संठन का नेता आप से time मांग रहा है आप से request कर रहा है कि मुझे सुरक्षा को मुझे मेरे उपर हत्रा मेरी हत्या का मुझे खतरा है लॉराइट्स विश्णोई झे खतरा है ये जो गोडा रहा है कौन है मै आपके वो जुड़ रहे हैं शेशिकान जी यहां पर मैं समझना चाहूंगी एक नेता अगर पुलिस के पास नेता क्या कोई आम आदमी भी अगर पुलिस के पास पहुंचता है और उसको बताता है कि मेरे मुझे जान का खत्रा है तो पुलिस एक पैनल बनाती है एक सिक्योरि से इनके बारे में पता है और मुझे कहते हैं कोई संकोश नहीं होता है मीटिंग से होती आम तोर पे जिनके कोई पुलिटिकल उपर से किसी का बड़े व्यक्तिका फोन आया किसी को कहा इसको सेक्योरिटी देनी है नहीं देनी है आम तार पे बहुत हद तक यह सब राजनीत से प्यरित होता है तेंक यू आपने बहुत बड़ी बात कही है और कुछ हद तक मैं भी इस बात से सहमत हूं कि यह जो पूरा सिक्योरिटी थेट एसेस्वेंट है यह उसे मांदारी के साथ किया ही नहीं जाता है जिसे मांदारी के साथ होना चाहिए जिनको सच में सिक्योर जब फिल्म आई थी और उसका जो विरोध प्रदर्शन करनी से ना के द्वारा किया गया था तो कई जगे पर ये विरोध प्रदर्शन बहुत हिंसक हो गया था और उसी समय सुगदेव सिंग गोगामेडी जी जो है वो बहुत चर्चा में आये थे तो क्या ये माना जाए कि पुलिस ने अगर इस कंप्लेंट को या इस थेट को बहुत सीरियसली नहीं लिए राजसान के बीजेपी अदेश क्या कुछ कह रहे हैं वो एक बार सुन लेते हैं किया कि मुझे सुरक्षा प्रदान की जाए लेकिन क्यों नहीं की गई क्या कारण थे ये निश्यत्रूप से जाज का विशय है मैंने सूस्ता मिलते ही पुलिस प्रशासन के शिर्षे लोगों से बाचित की तुरंत ही ऐसे अराज़कता फैलाने वाले लोगों को जाज कर दोशी लोगों को सजा मिले मैं इतना ही कह सकता हूँ कि सुगदेव सिंग जी गोगामिडी की हत्या करने वालों को तुरंत गिरिफतार करके उनकी तुरंत सजा तैकी जानी चाहिए निश्चित रूप से जिस प्रकार से पिछले पांच वर्षों में एक अराज़कता का महुल राज़स्तान में रहा है और उसी का परणाम है कि इस प्रकार की गटनाएं हुई है निश्चित रूप से इस प्रकार की गटनाएं नहीं हो इसके लिए प्रुशस प्रशासन को हमने बाचित की है